भारतीय जनता पार्टी के राज्यसभा सांसद रामचंद्र जांगड़ा से हमारे संवाददाता नितिन धीमान ने खास बातचीत की है। कई मुद्दों को लेकर आपको सुनवाते हैं।
बीजेपी के राज्यसभा एमपी रामचंद्र जांगड़ा हैं, बातचीत करेंगे। सर, जिस तरीके से तमाम चीजें चल रही हैं, आज लोकसभा में दिल्ली अध्यादेश पास हो गया, राज्यसभा में आज चर्चा के लिए रखा जाएगा। इंडिया गुट इकट्ठा हो गया है, कह रहे हैं कि नंबर गेम में हम हरा देंगे।
देखिए, ये तो गेम्स नंबर का है। नंबरिंग जो है ना, जिसके पक्ष में है, ये स्पष्ट है कि एनडीए, वाईएसआर, तेलुगु देशम और बीजेडी मिला के हमारे पास इस समय 131 आदमी है। टोटल हाउस में 238 हैं, तो उनके पास 107 है। तो ये तो नंबर्स का गेम है। तो अगर फिर भी वो अपने ख्याली पुलाव पका रहे हैं तो उसमें सबका अधिकार है, खुश रहने का सबका अधिकार है, वो रहें खुश।
बाकी जिस तरीके से गतिरोध है, विपक्ष लगातार प्रधानमंत्री के भाषण के लिए कह रहा है, हालाँकि सरकार कह रही है कि गृह मंत्री होम मुद्दा है, तमाम चीजें चल रही हैं। क्या अंदर आप भी रोज देख रहे हैं कि लगातार हंगामा शुरू हो रहा है, कब रुकेगा ये?
दरअसल विपक्ष बहस करना ही नहीं चाहता। अगर वो बहस करेंगे तो देश के सामने वस्तुस्थिति आ जाएगी, इसलिए विपक्ष स्वयं बहस से टलने की बहानेबाजी कर रहा है। वरना जब गृह मंत्री शुरू से ही कह चुके हैं कि आप बहस करिए, तो बहस तो गृह मंत्री के साथ ही करनी है ना, गृह मंत्री की मौजूदगी में करनी है, उनका ये विषय है इंटरनल सिक्योरिटी का सारा देश का। तो वो तो प्रधानमंत्री का बहाना बना के और बहस से टलना चाहते हैं, बहस से एक तरफ होना चाहते हैं। बहस अगर देश के सामने हो जाएगी तो देश के सामने स्पष्ट हो जाएगा नक्शा कि इसमें दोषी कौन है, कौन इसके पीछे, दंगों के पीछे किसका मास्टरमाइंड काम कर रहा है। इसलिए विपक्ष से बहानेबाजी बना के खुद बहस से टल रहा है।
क्या लगता है अब आगे, क्योंकि कुछ ही दिन का सेशन और बचा है, चीजें चल पाएँगी सही तरीके से?
देखिए, हमारा बहुमत है लोकसभा में भी और राज्यसभा में भी। जैसा मैंने बताया, एनडीए का और हमारे जो साथ में हमारा जो साथ दे रहे हैं तेलुगु देशम पार्टी और वाईएसआर कांग्रेस और हमारा बीजू जनता दल, उसको मिला के पर्याप्त संख्या हमारे पास राज्यसभा में है और लोकसभा में हमारा स्पष्ट रूप से अकेलों का पूर्ण बहुमत है। अगर विपक्ष से वॉकआउट करेगा तो भी बिल तो पास होंगे, राष्ट्र तो रुकेगा नहीं। हंगामा करता रहेगा तो भी बिल पास होंगे, बहुमत हमारे पास है। तो राष्ट्र को तो रुकना नहीं है, राष्ट्र का तो काम चलते ही रहना है, तो देश को तो रोकना नहीं है। तो इसलिए हम तो यही कहते हैं कि विपक्ष को परमात्मा सद्बुद्धि दे, ये सार्थक बहस करें, सार्थक सुझाव दें। अगर कोई अमूल्य सुझाव होगा तो सरकार इनका मानने के लिए तैयार रहेगी। और अनावश्यक बहसबाजी करके, अनावश्यक डिसरप्शन करके देश का भी समय बर्बाद करना है, देश का पैसा भी बर्बाद करना है और जनता के सामने भी जो एक छवि होती है जनप्रतिनिधियों की, वो छवि जनता में नकारात्मक जाती है कि ये जनप्रतिनिधि हैं, यहाँ पर एक देश के लिए योजनाएं बनाने के लिए हैं, सार्थक मंथन चिंतन करके एक देश के लिए अच्छी योजनाओं के लिए ये सबसे बड़ी पंचायत होती है। यहाँ पर अनावश्यक गतिरोध पैदा करके रोजाना वॉकआउट, नारेबाजी, ये देश की जनता के सामने लोकतंत्र में सही संदेश नहीं जाता है।
बात करने के लिए थे रामचंद्र जांगड़ा, जिन्होंने बताया कि क्या गणित रहने वाला है और आगे सदन में क्या कुछ हो सकता है। दिल्ली से कैमरामैन आदित्य के साथ नितिन धीमान, MH ONE NEWS।